हैंलो फ्रेंट्स ये देखिए मैं गला बनाना बताती हूं सूयी वाला गला कैसे बनाया जाता है? और सलाइ और कैसे उतारी जाती है? इसकी टीन सलाइ उतारी जाती है बाडर वाली जो ये एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा होता है उसमें से सीधे फंदे को सीधा बना जाता है ये देखिए और ये जो उल्टा फंदा होता है इसको बिना बना उतारा जाता है स्लिप कर लेते हैं यह देखिए एक फंदा बनाके यह उल्टा फंदा जो यह स्लिप किया और यह फंदा बनाया यह फंदा स्लिप किया इस परकार से पूरी शिलाई बनाई जाती है यह देखो एक फंदा बनाके एक फंदा सिलीप करके हम पूरी सलाई कंटिनू करते हैं इस परकार से इसकी तेन सलाई बनाई जाती हैं आप पांच भी बना सकते हैं अगर ज्यादा चोड़ाई रखनी हो तो हम पांच भी बना सकते हैं पूरी स्लाई इसी परकार से बनेगी, उल्टी साइड से भी इसी परकार बनेगी, जो फंदा हमने उतारा है, उसको उतारना है, जो फंदा हमने बनाया है, उसको बनाना है, धागा अपनी साइड ही रखना है, इस परकार से, यह देखिए, एक फंदा बना के, शी देवाला, और दूसरा फंदा स्लीप करके उतारना इस परकार से हमने तीन स्लाई बनानी इसमें अब हम सुई से बनाते हैं यह देखने यह पहला फंदा सिधा है तो हम इसको पहले एक फंदा हम यहां से उठाएंगे नीचे से और इसको दागे को ऐसे बनाएंगे खेंचेंगे और इसी देफंदे को हम इधर से डालेंगे इधर से देखिए यहां से ऐसे डालेंगे और पूरा दागा ऐसे करेंगे जो हमने यह उल्टा फंदा लिया था इसको हम सलाई में से निकाल कर नीचे से निकालेंगे इस परकार से इस परकार से सलाई में से निकाल कर ऐसे निकालेंगे और जो यह फंदा उठाया था इसके साइड वाली ही दूसरी पिन उठाके इसमें से सीधी निकालेंगे यह स्टार्ट करने, हम स्टार्ट कर रहे हैं अभी, अब इसका जो आगे वाला फंदा है, यह देखिए, यह वाला है, इसको पकड़के, सुई से, और जो सीधा फंदा है, इसको इस परकार से डालिए, यह देखो, और आगे वाला उल्टा फंदा था, जो उसको बाहर निकाल लें, यह देखिए, नीचे से ऐसे निकाल लें, और जो पहले वाला फंदा था, जो पहले नीचे से निकाला था, आपने, उसका यह इससा ले ले लें, एक साइड वाला, और इस में से सिधा निकाल लें, इस परका से आगली बार ये फंदा उठाईए यहां से और इसको इधर से तिर्चा करके इसमें डालिए फिर आगे इसको इसी प्रकार से निकालते रहिए एक फंदा इसमें से उठालो जो पहले निकाला था और एक फंदा ये वो जाता है जो हमने सलाई में से निकाला इसको इस प्रकार से बनाएंगे ये देखिए पहले उपर से एक बार उपर से लेना पड़ता है और एक बार नीचे से ये देखिए ये जो बना चुके उसमें से एक दागा लेंगे और इसमें से फंदे में से निकाल लेंगे फिर ये जो उल्टा फंदा था हम इसको सलाई में से निकाल देंगे और नीचे से इस परकार से बार निकाल लेंगे और पीछे वाले फंदे के किनारी लेके एक दागा इसमें से उठा लेंगे और ये फंदा इसमें से निकाल देंगे इसी परकार से हमने पूरी श्लाई बनानी है और फिर अमारा गला बन जाएगा गोलाई इसमें अपने आप आ जाएगे एक फंदा नीचे से निकालते रहें यह देखिए इस परकार से हमने पूरी श्लाई कम्प्लीट कर दिये यह एक फंदा बाकी बचा है इस परकार से गटा दें इसको और यह गला कम्प्लीट हो जाएगा यह देखो हमने पूरा कर दिया यह देखिए कितनी अच्छी शेप आई है इसकी बहुत अच्छा गला बनाए यह देखिए यह देखिए